नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी और आप देख रहे हैं Live Bihar. आज की सबसे बड़ी खबर यही थी कि जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो और पूर्व सांसद पप्पू यादव को लॉकडाउन उल्लंघन के मामले में गिरफ्तार कर लिया गया है। बताया जा रहा है कि लगातार कई जिलों का भ्रमण करने के वजह से बिना अनुमति के इसी कारण को हवाला देते हुए प्रशासन ने उन्हें गिरफ्तार किया है। हालांकि गिरफ्तारी के पीछे अन्य कई घटनाएं शामिल है। जिस प्रकार से पप्पू यादव लगातार जनता की सेवा कर रहे थे, हर जिलों में जाकर मरीजों का हालचाल ले रहे थे, उन्हें जरूरत की चीजें मुहैया करवा रहे थे और तमाम जिलों में जो अव्यवस्था है, जो बदहाल बिहार का स्वास्थ्य सिस्टम है, उसका पोल खोल रहे थे। तमाम दर्जनों एम्बुलेंस जो धूल फांक रहे थे उसका भंडाफोड़ कर रहे थे। तो शायद इसी का दबाव पुलिस प्रशासन पर आया और उसे पप्पू यादव को गिरफ्तार करना पड़ा। पप्पू यादव के गिरफ्तारी के बाद एक पूरा हुजूम जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ताओं का थानों में मौजूद है और पप्पू यादव की रिलीज के को लेकर लगातार हल्ला कर रहा है, लगातार आवाज उठा रहा है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ एनडीए में भी खलबली मच गई है। एनडीए में अब दो धड़े नजर आ रहे हैं। एक तरफ जो सरकार है नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू और बीजेपी, वो पप्पू यादव की गिरफ्तारी को लेकर लगातार पहले ही बयान दे रही थी। वहीं पप्पू यादव की गिरफ्तारी के बाद अब Jitan Ram Manjhi ने इसे गलत करार दिया है और पप्पू यादव के समर्थन में अपना बयान दिया है। Jitan Ram Manjhi ने साफ तौर पे कहा है कि जो नेता दिन रात जनता की सेवा कर रहा था उसे इस तरह से गिरफ्तार नहीं करना चाहिए। अगर आपको कुछ उसके उसको लेकर गलतफहमी है या किसी प्रकार का आपको लगता है कि वो कोई खेल कर रहा है तो आपको उसके प्रति पहले न्यायिक जांच करनी चाहिए थी और उसके बाद उसे गिरफ्तार करना चाहिए था। और पप्पू यादव की गिरफ्तारी को लेकर Jitan Ram Manjhi एनडीए के खिलाफ चले गए हैं। उन्होंने पप्पू यादव का समर्थन किया है और कहा है कि अगर आप पब्लिक फिगर जो जनता की सेवा कर रहा है ऐसे नेता को बेवजह ऐसे ही गिरफ्तार करेंगे तो जनता का हुजूम सड़कों पर उतरेगा ही। पप्पू यादव के समर्थन में जो Jitan Ram Manjhi ने ट्वीट किया है उसमें वो लिखते हैं, कोई जनप्रतिनिधि अगर दिन रात जनता की सेवा करे और उसके एवज में उसे गिरफ्तार किया जाए, ऐसी घटना मानवता के लिए खतरनाक है। ऐसे मामलों की पहले न्यायिक जांच हो तभी कोई कार्रवाई होनी चाहिए, नहीं तो जन आक्रोश होना लाजमी है। तो पप्पू यादव के समर्थन में अब हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष Jitan Ram Manjhi भी आ चुके हैं। आरजेडी ने भी पप्पू यादव के समर्थन में अपना बयान दिया है। ऐसे में बड़ा दबाव अब नीतीश सरकार पर होगा कि जिस लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन का हवाला देकर उसने पप्पू यादव को गिरफ्तार किया है, कितने दिनों तक और कितने देर तक वो पप्पू यादव को हवालात में रख पाएगी, थानों में रख पाएगी, क्योंकि पप्पू यादव ने कोई बड़ा गुनाह फिलहाल नहीं किया है। उन्होंने जनता की सेवा की और जो सच्चाई है उसे जनता की सामने लाने का प्रयास किया। एम्बुलेंस दर्जनों धूल फांक रहे थे तो उसे जनता के सामने लाना कोई बुरा काम नहीं है और कोई जुर्म नहीं है। उल्लंघन उन्होंने ये किया कि वो तमाम जिलों के अस्पतालों में जाकर वहां की बदहाल स्थिति का जो तस्वीर है वो बिहार की जनता के सामने रख रहे थे। यही शायद ये बड़े जुर्म होंगे उनके कि उन्हें आज गिरफ्तार होना पड़ा है। और जो कार्यकर्ता हैं जन अधिकार पार्टी के, वे गांधी मैदान थाने के बाहर खड़े हैं, हुजूम इकट्ठा है। पप्पू यादव को रिहा करने को लेकर लगातार आवाज तेज हो रही है। सोशल मीडिया से लेकर सड़कों तक जनता नजर आ रही है। जन अधिकार पार्टी के कार्यकर्ता हल्ला बोलते हुए आवाज उठा रहे हैं। अब देखना है कि आखिर कब तक पप्पू यादव को थानों में या हिरासत में रखा जा पाएगा और कब तक पप्पू यादव एक बार फिर जनता की सेवा करते नजर आते हैं। फिलहाल तो नीतीश सरकार को समर्थन Jitan Ram Manjhi ने अपना नहीं दिया है, उन्होंने समर्थन पप्पू यादव को दिया है। आगे क्या कुछ होता है ये तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचाएंगे। आप बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और Facebook पर लाइक जरूर करें।